हरियाणा के ऊर्जा मंत्री रणजीत सिंह चौटाला का मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी की कैबिनेट में नियुक्ति को लेकर सवाल उठ रहे हैं। कहा जा रहा है कि वह 12 मार्च को निर्दलीय विधायक के रूप में सरकार में शामिल हुए थे। इसके बाद वो बीजेपी में शामिल हो गए। 24 मार्च को उन्होंने रानिया विधानसभा की सीट से इस्तीफा दे दिया। ऐसे में अब उन्हें कैबिनेट में शामिल होने के लिए दोबारा मंत्री की शपथ लेनी होगी। पंजाब हरियाणा हाईकोर्ट के वकील हेमंत कुमार ने उनकी नियुक्ति पर सवाल उठाते हुए इसकी शिकायत राष्ट्रपति से भी की है, जहाँ से हरियाणा के मुख्य सचिव को लेटर भेजकर इस संबंध में आवश्यक कार्यवाही कर इसकी सूचना शिकायतकर्ता को भेजने को कहा गया है। रणजीत चौटाला को भाजपा ने लोकसभा चुनाव में हिसार सीट से मैदान में उतारा था, लेकिन उन्हें कांग्रेस कैंडिडेट जयप्रकाश ने हरा दिया। आपको बता दें कि हरियाणा में नायब सिंह सैनी के नेतृत्व में गठित भाजपा की नई सरकार 12 जून को अपने तीन माह का कार्यकाल पूरा कर चुकी है। 12 मार्च को मुख्यमंत्री नायब सैनी के साथ शपथ लेने वाले पाँच कैबिनेट मंत्रियों में रणजीत सिंह भी शामिल थे, जो अब सिरसा ज़िले की रानिया विधानसभा सीट से निर्दलीय विधायक थे। 22 मार्च को रणजीत चौटाला को ऊर्जा और जेल विभाग आवंटित किए गए थे। हालाँकि वह पिछली बार मनोहर लाल खट्टर सरकार में भी इन विभागों के मंत्री रह चुके हैं। इसके बाद 24 मार्च की शाम रणजीत सिंह भाजपा में शामिल हो गए, जिसके कुछ समय बाद ही उन्हें हिसार लोकसभा सीट से पार्टी उम्मीदवार घोषित कर दिया गया, जिस कारण रणजीत चौटाला ने उसी दिन विधायक पद से त्याग पत्र दे दिया। चूँकि निर्दलीय विधायक रहते हुए कोई भी किसी राजनीतिक दल में शामिल नहीं हो सकता, यदि वह ऐसा करता है तो उससे दल बदल विरोधी कानून के अंतर्गत विधानसभा सदस्यता से अयोग्य घोषित कर दिया जाता है। हालाँकि विधायक पद से त्यागपत्र के साथ रणजीत चौटाला ने प्रदेश सरकार में कैबिनेट मंत्री पद में अपना इस्तीफा नहीं दिया है। N1 Live की।